हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? आशा है सब स्वस्थ होंगे। चलो बेटा के जी की worksheet है, ठीक है, worksheet नंबर 45, दिनांक बारह दो हज़ार इक्कीस, विद्यार्थी अपना नाम और टीचर का नाम। चलो प्यारे बच्चों, कहानी सुनना सभी को अच्छा लगता है ना? लगता है ना? या सबको लगता है। आइए आज हम आपको एक कहानी सुनाएं। कहानी का नाम है मीठे-मीठेगुलगुले। क्या है? मीठे-मीठेगुलगुले। फर्स्ट पिक्चर में देखते हैं बेटा, एक दिन जमाल की माँ आटा गूंद रही थी, तभी पड़ोस का मदन माँ से एक सवाल पूछने आया। माँ सदन को सवाल समझाने लगी। यह देखकर जमाल परात को अपनी तरफ खींच आटा गूंदने लगा। उसके हाथों में आटा चिपक गया। जमाल ने आटे में पानी मिलाया, जिससे उसके हाथों में और आटा चिपक गया। जमाल ने आटे में और पानी मिलाया दिया, आटा बहुत पतला हो गया। माँ ने देखा यह तो वह तो वह परेशान हुई। माँ सोचने लगी कि गीले आटे का क्या करें। माँ ने आटे में सौंफ और गुड़ मिला दिया। उन्होंने खूब सारे गुलगुले तले। जमाल और मदन ने खूब सारे गुलगुले खाए। वेरी गुड, ठीक है ना बेटा। इसमें क्या था, किसने आ, क्या किया इसमें पानी ने जमाल ने क्या किया, वहाँ पे आटे में और पानी डालता रहा, वो और पतला होता चला गया और पानी डालता वो आटा कैसा है, बिल्कुल पतला, जिससे माँ क्या हो गई, परेशान। तो माँ ने सोचा इसको तो वेस्ट नहीं किया जाना चाहिए, तो उसको क्या बना दिया जाए, गुलगुले। तो माँ ने उसके क्या बनाए, गुलगुले। अब क्वेश्चन देखते हैं बेटा। आशा करती है आपको यह कहानी पसंद आई होगी। आइए आप इसके बारे में चर्चा करें। जमाल ने आटे का क्या किया, क्या किया था आटे का, जल्दी बताओ। उसने अपने तरफ खींचकर आटा गूंदने लगा था। क्या करने लगा था? आटा गूंदने लगा था। माँ ने गीले आटे में क्या मिलाया? ठीक है, जल्दी बताओ। माँ ने गीले आटे में क्या, माँ ने आटे में सौंफ और गुड़ मिलाया। क्या मिलाया? सौंफ और गुड़ मिलाया। माँ ने गीले आटे से क्या बनाया? माँ ने गीले आटे से गुलगुले बनाए। आपको मीठे में कौन कौन सी चीज़ें पसंद है? बेटा आपको पता ना आपको मीठे में क्या क्या पसंद है, जैसे गुलगुले पसंद है, मिठाइयाँ पसंद है, खीर पसंद है, जो भी आपको मीठे में पसंद है, हलवा पसंद है, आप ऐसे बताओगे। आइए दिए गए टेढ़े मेढ़े रास्तों से गुजरते हुए जलेबी तक पहुंचने में चिंकी की मदद करें। ठीक है, चिंकी कैसे मदद करे? हम चिंकी की मदद करते ऐसे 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 जाएंगे, ऐसे फिर ऐसे ऐसे जाकर चिंकी पहुंच गई जलेबी के पास। ठीक है ना, ऐसे आप करोगे। नोट, माता पिता कार्य करने उचित बना बच्चे की सहायता करें। अब सुझाव देख, चित्र देख कर यह कहानी अपने शब्दों में सुनाने के लिए बच्चों को प्रेरित कीजिए कि बच्चों को बोले कि यह स्टोरी सुनने के बाद अपने को अपने आ, क्या है अपने शब्दों में कहानी को सुनाएंगे, जिससे भी बच्चों को इंटरेस्ट आएगा और कुछ सीखने को मिलेगा। कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड मैसेज, अपने हाथों को साबुन और पानी से से धोए। चलो बेटा आज की worksheet फिनिश होते, मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में।